नमस्कार दोस्तों आज हम आपको दुनिया भर के अलग-अलग देशों की तस खतरना सरकों के बारे में बताएंगे चले शुरू करते हैं पैसेज डू गोयस फ्रांस फ्रांस की ये सरक मेंलेंड को नॉयर माटियर आइलेंड से जोड़ती है जो फ्रांस के अतलन्टिक कोस्ट पर स्ती थे सरक की लंबाई 4.5 km है पहले नजर में देखने पर लगेगा कि ये सरक बेहत सांदर है लेकिन चंद घंटों की बाद आपका नजर ये बदल जाएगा दरसल समुद्रे में आने वेले जोड़ की वज़ा से सरक पुरी तरह से गाइब हो जाती है दिन में ये दो बार होती है इस दोरन कई कार फज़ जाती है तो उसे जोड़ अपने साथ बाहा ले जाती है आईवी हाईगो अस्टिलिया एक आज़ाच छे सोपिचतर किलोमेटर लंबी इस सरक का 145.6 किलोमेटर हिस्सा बिलकुल सीधा है इस करण से ये सरक अस्टिलिया की सबसे सीधिंग सरक भी है ये हाईवे सीधा सवपाट अटसांदार है लेकिन उतना ही जादा खतर नग भी जरते हैं ऐसे मिन सरक पर अक्सर कैंगरू हाती और दूसरी जंगली जनवार आ जाता है जिससे एक्सिधन भी हो जाती है इस बज़ा से इस रोट को स्लोटर वैली के नाम से भी जाना जाता है हलसी महाईवे फिलिपिन्स समुद्द तल से 2000 मीटाई की उची पर बनी ये सरक सिर्फ गर्मी के मौसम में ही सुरक्कित रहती है इसके बाद इस सरक पर सफर करना बहेदी खतरनाक होता है मार्च और एप्रिल के छोड़ दिया जाये तो बाकी 10 महीने यहाँ जाम कर बारिस होती है और धुन्द भी लगा रहता है ऐसे में जान की वाजी लगा कर कोई टूरिस इस सरक से गुजरते है वही कई जगा पर ये सरक छोटी है जिस कारण से बास डाइवर भी कई बार जा को में इंक्लूट किया जाता है 23.5 किलोमेटर लंबी इस सरक में बनी गड़े इसे और खतरनक बनाता है वही सरक छोटी होने के कारण बड़ी घड़ी ठीक तरह से मूर भी नहीं पाते है हाला कि इस सरक के किनार्य प्राकृतिक नजर सांदार है लेकिन एक मिस्टेक जान ल अबर आठ से भी जाना जाता है जो कि ताइवन की सबसे खतरनक रोड है इस सरक से गुजरने से पहले हर को यह एक बार सोचता है क्योंकि पहार को काटकर बनाएगी इस सरक काफी चोटी है वह दूसरी ओगर खाई है ऐसे में अगर कोई सामने से गारी आ जाता है तो एक जोजिला पास इंडिया भारत के लादाक और कास्मीर के बने जोजिला पास को वी दुनिया के खतरना सरकों में इंक्लूट किया जाता है 11.575 फीट को उचाई पर बनी इस सरक को लंबाई 9 किलिमिटर है ज्यादा तर इस इलाके में तेज हावा और बरबबरी होती है इस बज़ा से भी ये सरक खतरनाग बन जती है वही बारिश की कारण कीचर में फोर विलर गड़िया फश जती है जिससे जैम लग जाता है वही एक गलती से सीदे खाई में जाने का डरवी लगा रहता है कारा कोराउं हाईवे पहारो को काटकर बनाय गया यह हाईवे दुनिया का सबसे उच्छा इंटेननेस्टनल हाईवे है जो चीन और पाकिस्तान को जोड़ता है पहारो पर बना यह रास्ता शुरुवत से खतरनाग है इस पर भायन्यक धुन्द और तुफअन से सामना होता है वही काई बार मार जैसी हालाद भी हो जाती है दर असल पहारों का पानी नीचे गीरती हुई सरकों पर जमा हो जाती है वही इस हाइवे पर अतंग वदियों का डेरा भी है जो और खतरनक बनाता है त्यानमेन माउंटेन रोड चीन महज 1100 मीटर की दूरी को तया करने के लिए त्यानमेन माउंटेन पर 11 किलो मीटर लंबी इस सरक को बनाया गया है इस सरक पर हेयर पीन की तरह 99 मोर है हलाकि ये सरक छोटी नहीं है वावुजूद इसकी काफी खतरनाग है दरसल एक और खाई ह दिखाय देता है तो दूसरी और मोर की वज़ा से एक्सिलेंट का खतर बाना रहता है लगजर और हर्गद रोड इजिप्ट ये सरक अईतियसिक सर लगजर और लाल सगर के बीज बनी है हर्गद शेत्रों में कई भी कार लेकर इस सरक से गुजरने के लिए सलहा नहीं देते है दरसल इस रोड पर का एक क्रिमिनल और अतंगवदी की नजर रहती है जो रातों में गुजरने वाली गाडियों पर एटक कर देते है वो इस सरक भी काफी खराब है जिसकी बज़ा से रातों में एक्सिडेंट भी बहुत होती है ऐसे में अगर आप इस सरक पर रात में ड ड्राइब ना करे तो ही वेतर है दरसल इस सरक पर हर बो खत्रह मौझूद है जो जानलेवा सावित हो सकती है काई पर आदा मोर है तो कहीं पर खाई काई शरक क्टुटी है तो कहीं एकदम संक्री ऐसे में मामूली एक्सिडेंट में भी कई खास बुडी तरह से गायल हो सकत है ऐसे में उन्हें अपनी गाड़ी को पीछे करना पड़ता है हालाकि पीछे करने के दोरान भी एक्सिडेंट का खाता बना रहता है दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसको एक लाइक कीजिए और आगे के वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद दुस्तों